दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे ये टूल यूज कर कर आप अपना सीआरएस स्कोर चेक कर सकते हो canada के लिए जो एक्सप्रेस एंट्री में यूज होता है। तो ये है वेबसाइट जहां पे इनविटेशन टू अप्लाई का पूरा डिटेल रहता है एक्सप्रेस एंट्री का, और आप देख सकते हो कि यहाँ पे पूरा का पूरा डिटेल जो है गवर्नमेंट हर बार जब भी किसी को इनवाइट करता है तो बताता है कि कब जो है ये ड्रॉ हुआ है और फिर किस टाइप का राउंड टाइप है और कितने लोगों को बुलाया गया है, प्रोग्राम जो एक्सप्रेस एंट्री के अंदर कौन से प्रोग्राम में लोगों को बुलाया है और इनविटेशन का जो डिटेल है आपको यहाँ पे मिलेगा। आप देखोगे ये पूरा का पूरा जो है ट्रेंड है जो अभी तक जितने भी एक्सप्रेस एंट्री ड्रॉ हुआ है उसके बारे में आपको यहाँ पे जानकारी मिलेगा। तो जो लेटेस्ट ड्रॉ हुआ है वो 310 नंबर ऑफ ड्रॉज हुए हैं एक्सप्रेस एंट्री के अंदर जब से शुरू हुआ है तब से, और अगस्त 15 तारीख का आपको यहाँ सामने दिख रहा है जो था फ्रेंच लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी वर्जन 1। मतलब अगर आपके पास फ्रेंच लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी था और फ्रेंच जो है आपका प्रिफर्ड लैंग्वेज आपने दिया हुआ था तो 2000 लोगों को बुलाया है और बहुत ही कम स्कोर है 394। तो ये आपको एक तरह से पता चल जाएगा कि किस टाइप से ड्रॉ हो रहा है यहाँ पे एक्सप्रेस एंट्री के अंदर। अभी आप देखो ये 309 यहाँ पे कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास, इसमें 3200 लोगों को इनवाइट किया, 509 जो कंपटीशन का स्कोर रहा है CRS score. Same provincial nominee programme 763, 690 लोगों को इनवाइट किया है। तो आपको एक तरह से यहाँ पे ट्रेंड पता चल जाएगा कि किस टाइप लोगों को बुलाया जा रहा है। जैसे ये हेल्थ केयर ऑक्यूपेशन वाला जो डिटेल है आप देख सकते हो, यहाँ पे भी लोगों को बुलाया। तो अलग अलग प्रोग्राम में जो इनविटेशन दे रहे हैं ये एक्सप्रेस एंट्री में। तो आप ये पूरा का पूरा जो है डिटेल, इसका लिंक जो आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहां जाके देख सकते हो। अब आते हैं, ये है पूरा पॉइंट सिस्टम। आपको स्कोर जो मिलता है वो कैसे मिलता है। आपका एज एक क्राइटेरिया है, लेवल ऑफ एजुकेशन आपने कितना पढ़ाई किया है वो एक क्राइटेरिया है। तो इस हिसाब से यहाँ पे पूरा का पूरा डिटेल जो है ऊपर से नीचे तक दिया हुआ है, हर किसी का डिटेल। तो आप जो है यहाँ पे जाके अपना देख सकते हो कि आप कितना स्कोर लेके आ रहे हो। ये बहुत ही सिंपल टूल है, यहाँ पे जाके आप पूरा का पूरा जानकारी आपको आपको किसी के पास जाने का जरूरत नहीं है, सब हाथों हाथ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो जैसे मैंने बोला 15 अगस्त को 394 लोगों को बुलाया था, लोएस्ट स्कोर जो है 394 था और 2000 लोगों को बुलाया था। और टाई ब्रेकिंग रूल, मतलब अगर आप एक्सप्रेस एंट्री प्रोफाइल में ये जो जुलाई 7 2024 जो टाइम दिया है उसके अंदर घुस गए थे और अगर आपका स्कोर ये है तो आपको इनविटेशन टू अप्लाई जो है वो आया होगा। अगर टाई ब्रेकिंग रूल में अगर आपका मिनिमम 395 स्कोर है, मान लो आपके साथ और भी बहुत सारे लोग थे जिनको 394 मिला है, अगर आप इस डेट के अंदर घुसे हो तो आपको पक्का इनविटेशन टू अप्लाई आया होगा। फिर यहाँ पे आपको पता चलता है पूरे सीआरएस स्कोर का डिस्ट्रीब्यूशन टेबल, मतलब जितने लोग एक्सप्रेस एंट्री प्रोफाइल के अंदर गए हैं किसका आपको नाम से तो पता नहीं चलेगा, पर कितने लोग कितने स्कोर के साथ हैं वो आपको पता चल रहा है। जैसे 501 टू 600 सबसे ज्यादा जो है कॉम्पिटिटिव स्कोर वाला है। फिर 451 टू 500 में 61,210 लोग बैठे हुए हैं। आपको ये पूरा का पूरा जानकारी यहाँ पे पता चल जाएगा कि आपसे आगे कितने लोग हैं या आप सबसे आगे। ये बहुत ही सिंपल इन लोगों ने पूल सिस्टम बनाया हुआ है। तो एक बार अगर आपको ये पता चल गया आप कहाँ पे हो तो आपको काफी सारे चीजें जो है डिसीजन मेकिंग में आसान हो जाओ। अभी ये जितने भी चीज मैं आपको दिखा रहा हूँ ये पूरा का पूरा पब्लिक डोमेन में अवेलेबल है। प्रॉब्लम ये है कि हम लोग जो है थोड़ा रिसर्च करते नहीं है और फिर हम जाके कहीं फंस जाते हैं स्कोर लेके आने में, फिर हम अपने तकदीर को कोसते हैं कि हमको जो है इनवाइट नहीं मिला। अब जैसे अगर आप यहाँ आ जाओ इस वाले जगह पे CRS score calculator और यहाँ पे क्लिक करोगे आप इस टूल को, ये बिल्कुल फ्री है। अभी आप किसी और के यहाँ जाओगे तो वो चार्ज भी करते हैं। गवर्नमेंट ने आपको ये फ्री में दिया हुआ है कॉम्प्रिहेंसिव रैंकिंग सिस्टम टूल, जहाँ पे आके आप अपना स्कोर कितना हो रहा है वो भी चेक कर सकते हैं, यहाँ पे अपने जो डिटेल्स हैं वो डालकर। तो ये जो है टूल आप देखो, यहाँ पे आके आप इस टूल में बताते हो कि आपकी शादी हुई है या नहीं हुई है, और मैरिटल स्टेटस में बहुत सारे और भी क्राइटेरिया है। ये दो सिंपल क्राइटेरिया मैं आपको बता रहा हूँ, आप यहाँ पे आके एक एक करके चेक कर सकते हो। तो जब आप पूरा का पूरा सिलेक्शन करोगे हर चीज का, फिर आपको ये एक टूल स्कोर बताएगा जो अमूमन सही सही होगा। इसमें बहुत सारे वेरिएबल्स जो बोलते हैं ना, आपका जो इनपुट अगर सही है तो आउटपुट भी आपको सही सही मिल जाएगा। तो ये जो टूल है ये अगर आप यूज नहीं कर रहे हो तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, अगर कर रहे हो तो बहुत अच्छा। अभी जितने भी यहाँ पे स्कोर मैंने आपको बताया, आप देख सकते हो एज जो है यहाँ पे एज का भी पॉइंट्स अलग से रखा हुआ है। तो इस टूल पे आके आप सेलेक्ट कर लो, आप शादीशुदा हो नहीं हो, जैसे मैंने यहाँ मैरिड डाला है। फिर आपकी स्पाउस या कॉमन लॉ पार्टनर सिटीजन या परमानेंट रेजिडेंट canada में है, या मैंने नो बोला है। फिर क्या आपकी स्पाउस या कॉमन लॉ पार्टनर आपके साथ canada आएंगे, तो यहाँ पे मैंने बोला है यस। और फिर आपका एज क्या है आप वो चूज करते हो, एंड ये सब बहुत बेसिक चीज है जो आपको स्कोर एक एक करके देता है। तो यहाँ पे आप अपना जो भी एज है वो एंटर करते हो, एज सेलेक्ट किया और फिर आपका लेवल ऑफ एजुकेशन क्या है वो आपसे ये सवाल करते हो। तो यहाँ पे आप जाके आपका जो भी पढ़ाई है वो सेलेक्ट करते हो। आपका अगर यूनिवर्सिटी डिग्री है, जो भी है आप सेलेक्ट करते हो। अगर आपका कैनेडियन डिग्री और डिप्लोमा सर्टिफिकेट है तो आप वो सेलेक्ट करते हो, और अगर नहीं है तो आपको एक कराना होता है एजुकेशन क्रेडेंशियल असेसमेंट, जो कि आपको canada में कुछ एजेंसी दिया हुआ है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पे आप जाके उस एजेंसी को अपना यूनिवर्सिटी सर्टिफिकेट यूनिवर्सिटी जो है वो भेजता है इनके पास, और फिर वो इवेल्युएट करते हैं और बताते हैं कि आपका जो डिग्री है वो क्या है। जैसे मैं यहाँ पे अगर सेलेक्ट करता हूँ कोई फॉर एग्जांपल आपका मान के चलो जब एक क्रेडेंशियल आ जाता है अगर आप canada से बाहर हो। canada के अंदर हो तो आपको जो भी डिग्री डिप्लोमा दिया है वो पता रहेगा, आपको एजुकेशन क्रेडेंशियल असेसमेंट करने का जरूरत नहीं है। तो आप एक बार सेलेक्ट करते हो जो भी आपका क्रेडेंशियल है, जैसे यहाँ पे मैं सेलेक्ट करता हूँ, हर चीज का जो है स्कोर यहाँ पहले से ही नाप तोल के डाला हुआ है। जैसे अगर डॉक्टरेट किया है आपने पीएचडी तो आपको 140 पॉइंट मिलेगा। अगर आप सिंगल हो, अगर आप शादीशुदा हो तो आपका पॉइंट 150 हो जाता है। तो उस हिसाब से आप जो है अपना जो भी सेलेक्ट करते हो, जैसे यहाँ डॉक्टरेट अगर मैंने सेलेक्ट किया तो फिर यहाँ पूछ रहा है have you earned a Canadian degree diploma certificate, तो यहाँ पे आपको क्या है वो डिटेल दिया हुआ है, आपका जो कैनेडियन डिग्री डिप्लोमा सर्टिफिकेट क्या क्या लागू है उसका डिटेल यहाँ दिया है। आप फिर उस हिसाब से सेलेक्ट करते हो। जैसे मैंने बोला नो, तो फिर आपसे पूछता है ऑफिशियल लैंग्वेज आपका इंग्लिश और फ्रेंच है canada के अंदर, तो आपके पास कोई टेस्ट रिजल्ट है क्या जो दो साल से पुराना नहीं, मतलब मैक्सिमम दो साल तक का जो वैलिडिटी वाला है उसके अंदर आप जब अप्लाई कर रहे हो तो होना चाहिए। तो यहाँ पे यस आप बोलोगे तभी आपको स्कोर जो है अच्छा खासा दिखाएगा, अगर नो बोलोगे तो आपको लैंग्वेज का जो स्कोर है वो बिल्कुल जीरो कर देगा। तो जो भी आपका लैंग्वेज टेस्ट ले रहे हो, अंग्रेजी अगर ले रहे हो तो सेल्पिप है, सेल्पिप जी, आईएल्ट्स है, पीटीई है, ये तीन अंग्रेजी में और फिर बाकी दो नीचे जो है वो फ्रेंच वाले हैं। तो अगर आपका फ्रेंच फर्स्ट लैंग्वेज है तो आप ये सेलेक्ट करते हो। तो यहाँ पे अगेन आप देखोगे ये फ्रेंच लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट वालों को बुलाया था लास्ट जो ड्रॉ हुआ था उसमें, तो ऐसे इम्पैक्ट करता है। अभी मैंने आईएल्ट्स सेलेक्ट किया है, फिर यहाँ आके आपको आईएल्ट्स स्कोर जो है, जो भी आपका स्कोर है वो यहाँ पे सेलेक्ट करना है। अगर ये रेंज देख रहे हो 7.5 टू 9, आप कितना भी लेके आओ, अगर 7.5 टू 9 है तो आपको वो कंसिडर करता है एक लेवल पे। सेम लिसनिंग आप सेलेक्ट करते हो, रीडिंग और राइटिंग, तो ये आपका रेंज एक बार सेलेक्ट हो गया। फिर do you have any other language result, आप जो भी यहाँ पे कैनेडियन लैंग्वेज बेंचमार्क दिया है उसके हिसाब से अगर जैसे मेरे पॉइंट्स मैंने दिखाए हैं, आपको पूरा का पूरा 32 पॉइंट मिलेगा अगर आप सिंगल हो। अगर आप शादीशुदा हो तो आपका पॉइंट उसके हिसाब से यहाँ पे रहेगा। तो यहाँ पे लैंग्वेज रिजल्ट जो है आप फिर सेलेक्ट करते हो अगर आपके पास दूसरा है तो, दूसरा यहाँ पे फ्रेंच है, अगर आपके पास है तो आप वो सेलेक्ट करते हो तो थोड़ा पॉइंट ऐड होता है आपका उस हिसाब से। अगर नहीं है तो आप नॉट एप्लीकेबल सेलेक्ट करते हो। तो फिर जो है अगला आपको यहाँ पे पॉइंट टेबल पे सेकेंड ऑफिशियल लैंग्वेज में कितने पॉइंट्स मिल रहे हैं वो दिख जाएगा। फिर आ जाओ आप वर्क एक्सपीरियंस। वर्क एक्सपीरियंस में लास्ट 10 साल में आपका जो स्किल्ड वर्क एक्सपीरियंस है canada के अंदर आपके पास है, यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ नन। फिर लास्ट 10 साल में फॉरेन स्किल्ड वर्क एक्सपीरियंस आपका कितना है, आपने कहीं पे भी काम किया है canada के बाहर तो आपका जो फॉरेन स्किल्ड वर्क एक्सपीरियंस कितने साल का है, वो पेड होना चाहिए, फुल टाइम होना चाहिए या उसका इक्विवेलेंट होना चाहिए पार्ट टाइम में, और किसी एक नौ टीर कैटेगरी में होना चाहिए, one two zero one two three जो भी दिया हुआ है उसके हिसाब से। तो इसमें आपको सिलेक्शन से पहले पता होना चाहिए नॉक कोड क्या है, तो आपको ये जानकारी होना चाहिए। एक बार अगर आपको पता चल गया और आपने सेलेक्ट किया जैसे तीन साल या ज्यादा, आप तीन साल से ज्यादा का एक्सपीरियंस फॉरेन कंट्री का रखते हो तो आपको पॉइंट उतना ही मिलेगा। अगर दस साल का भी एक्सपीरियंस है पॉइंट आपको उतना ही मिलना है। तो दो साल में थोड़ा कम होता है, एक साल में थोड़ा कम होता है पॉइंट, तीन साल और उसके बाद आपको पॉइंट बराबर मिलता है maximum. Do you have a certificate of qualification from Canadian province territory federal body? आपके पास canada के अंदर से किसी का जो है क्वालिफिकेशन है या मैंने नो बोला है। उसके बाद एडिशनल पॉइंट के लिए कुछ और सवाल है जो यहाँ पे पूछा जा रहा है। जैसे आपके पास कोई जॉब ऑफर है, जो जॉब ऑफर है उसका पूरा डिटेल यहाँ दिया है, आपको ये पूरा ध्यान में रखना होगा जानकारी के लिए। ऐसे ही आप नहीं कर सकते हो कि हाँ भाई मेरे पास जॉब ऑफर कोई भी है, आपको ये पूरा जो है क्राइटेरिया मीट करना है। तो जैसे मैं सेलेक्ट करूंगा नहीं है मेरे पास जॉब, यहाँ नो सेलेक्ट किया मैंने। और फिर do you have nomination certificate from province और टेरिटरी, किसी प्रोविंस या टेरिटरी से है, इसमें भी मैं बोल रहा हूँ नो। और फिर पूछ रहा है कि आप, आप या आपके स्पाउस या कॉमन लॉ पार्टनर जो है कोई भी सिटीजन या परमानेंट रेजिडेंट है, भाई बहन जो भी है 18 साल से ऊपर जो यहाँ क्राइटेरिया दिया है, मैंने बोला कोई नहीं है, वो एक बार सिलेक्शन हो गया। फिर क्योंकि मैंने शुरू में किया था कि हाँ मैं शादीशुदा हूँ, तो स्पाउस डिटेल पूछ रहे हैं और स्पाउस का जो हाईएस्ट एजुकेशन लेवल क्वालिफिकेशन क्या है वो पूछ रहे हैं, तो आप उसके हिसाब से सिलेक्ट करते हो। स्पाउस के लिए पॉइंट थोड़ा अलग, स्पाउस में आप देख सकते हो पॉइंट सिस्टम में थोड़ा अलग पॉइंट है, फिर आप उसके हिसाब से सेलेक्ट करते हो। और सेलेक्ट करने के बाद लास्ट 10 साल में उनके पास स्किल्ड वर्क एक्सपीरियंस कितना है canada के अंदर, मैंने नन किया है, कोई canada का एक्सपीरियंस नहीं है। फिर स्पाउस के पास या कॉमन लॉ पार्टनर के पास कोई टेस्ट रिजल्ट है लैंग्वेज का, यहाँ पे उनका स्कोर थोड़ा अलग है जो प्राइमरी एप्लीकेंट है उनसे, तो फिर उसके हिसाब से आप सेलेक्ट करते हो जो उनका सीएलबी लेवल है वो। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है पूरा सेलेक्ट करके, और जब आप ये रिजल्ट को क्लिक करते हो तो आपको इमीडिएटली बता देता है कि आपका पॉइंट कितना बनता है। तो ये 600 पॉइंट में है जो आपका दिखा रहा है, और इस 600 पॉइंट में आज के डेट में जो मैंने सेलेक्ट किया है उसके हिसाब से बता रहा है 498। तो बहुत ही सिंपल टूल है, आप इसमें डिटेल डालकर आपका कितना पॉइंट बन रहा है आप चेक कर सकते हो। बहुत सारे समझदार लोग जो हैं अपना एक स्ट्रेटेजी बनाते हैं, चेक करते हैं कि मैं कहाँ पे हूँ आज के डेट में, अगर मैंने एग्जाम नहीं दिया है कोई भी तो क्या मैं अच्छे नंबर लेके आके या आईएल्स में जो बैंड बोलते हैं वो लेके आके अपना पॉइंट या स्कोर इंप्रूव कर सकता हूँ। जैसे मैंने बोला ये बिल्कुल फ्री टूल है और आपको यूज करना चाहिए। ऐसे वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को, और तब तक के लिए धन्यवाद।